Shopian से सामने आई इन तस्वीरों को लेकर अब बवाल है। मीडिया में आई तस्वीरों में एनएसए अजीत डोभाल को बुधवार को चार पाँच स्थानीय लोगों के साथ खाना खाते देखा गया। अब विपक्ष आरोप लगा रही है कि अजीत डोभाल की तस्वीरों के जरिए सरकार ये दिखाना चाहती है कि घाटी में सब कुछ नॉर्मल हो चला है, लेकिन हालात इसके बिल्कुल उलट हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने तो यहां तक कह दिया कि ऐसी भीड़ तो पैसे से भी जुटाई जा सकती है।
वहाँ तो कुछ भी नहीं है, वहाँ तो टेलीफोन भी नहीं है, इंटरनेट भी नहीं है।
सर, अजीत डोभाल की तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर वो दिखाना चाह रहे हैं कि।
वो पैसे देकर आप किसी को भी साथ ले सकते हो।
कुछ ऐसे ही सवाल आरजेडी के सांसद मनोज झा उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि तस्वीर के जरिए इस बात का अंदाजा बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता है कि हालात सामान्य हो गए हैं।
आप चार लोग हैं, आप खाना उनके साथ खा रहे हैं, सारी दुकानें बंद हैं, टोटल शटडाउन है, तो उसको मैं बहुत नॉर्मल नहीं देख पाया और सामान्य तो मुझे दिखा नहीं।
एनएसए अजित डोभाल की घाटी में मौजूदगी पर उठे सवालों से BJP नेताओं में गुस्सा है।
भाषा जो पाकिस्तान में बोली जा रही है उसी का कार्बन कॉपी क्यों बोल रही है कांग्रेस? एक तरफ अधीर रंजन चौधरी कहते हैं कि ये भारत का अंदरूनी मामला नहीं है, वो भारत और पाकिस्तान के बीच का मामला है। दूसरी तरफ अजीत डोभाल पे सवाल उठा रही है कांग्रेस मिलने पे। पता नहीं कांग्रेस किस दिशा में आगे बढ़ रही है।
जम्मू Kashmir में अभी भी 144 लगी हुई है। बुधवार को ऐसी खबरें भी आईं कि कुछ इलाकों में पत्थर फेंकने की घटनाएं भी हुईं, लेकिन सरकारी अधिकारियों की ओर से जो खबरें सामने आई उसके मुताबिक जम्मू Kashmir में हालात सामान्य हैं। इस बात को लेकर भी सवाल इसलिए है क्योंकि अभी भी पूरा जम्मू Kashmir जैसे नज़रबंद ही है। स्कूल कॉलेज बंद हैं, लोग घरों तक सिमटे हैं और खबरें छन छन कर सामने आ रही हैं। Bureau report, Swaraj express.